हेलो गैस केसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नहे वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस की OnePlus Nord CE3 फोन में आप लोग एपलिकेशन को कैसे हाइट कर सकते हो अगर आपके फोन में जो बहुत सारे एपलिकेशन से हैं जिनको आप तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गई इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं एप् privacy का option है इस पे click कर दीजिए click करने के बाद यहाँ पर एक hide apps का option होगा hide apps पे click कर दीजिए और यहाँ पर आप लोगों को privacy passport जो है डालना होगा पहले तो अगर आप लोगों ने डाला हुआ है तो और डाल दीजिए अगर नहीं डाला है तो अब दिखाते तो कैसे आप लोग privacy passport बना सकते हो तो settings में जाएए कोई भी यहाँ पर passport set कीजिए यूज पर क्लिक कीजिए दुबारा और एक बार यहाँ पर वही passport डाल दीजिए confirmation के लिए और यहाँ पर कुछ भी लिख दीजिए और यहाँ पर उपर में जो right button है उस पर क्लिक कर दीजिए तो यहाँ पर हाइट करने के लिए जिस भी application को हाइट करना चाहते है उस पर क्लिक कीजिए क्लिक करने के बाद देख सेकते access code डालना है तो settings पर क्लिक करेंगे यहाँ पर सबसे पहले hash डालेंगे उसके बाद आप लोग कुछ भी number जो है यहाँ पर डाल सकते हो डालने के बाद आप लोगों को फिरिसे last में hash डालना है और उपर में right बले बटन पर क्लिक करना है और done पर क्लिक करदेना है ऐसा करने से आपका जो एप्लिकेशन से अभी सभी एप्लिकेशन को आप लोग यहाँ पर से height कर सकते हो जिस भी application को height करना है उसको सिर्फ on कर देना यहाँ पर से देख सकते chrome को मैंने on कर दिये है अभी मैं अगर जाके chrome को देखूंगा तो यहाँ पर chrome नहीं मिलेगा ठीक है इस chrome जो वो height हो गया है तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने oneplus note ce3 phone में applications को height कर सकते हो तो कैसा लगा आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसंद आये हो तो वीडियो को like कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए मिलते हैं कर लेक नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई